जैसे इंस्टाग्राम का Algorithm होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का Algorithm होता है, यूट्यूब का Algorithm होता है, गूगल का Algorithm होता है, फेसबुक का Algorithm होता है, वैसे ही तुम्हारी जिंदगी का भी ये Algorithm होता है। यस यू आर राइट, वैसे ही तुम्हारी जिंदगी का Algorithm होता है। और अभी सुबह के साढ़े तीन बजे इस वीडियो के अंदर मैं तुमको यही बताने वाला हूं कि जो तुम्हारी जिंदगी का जो Algorithm है वो आखिर चलता किस तरीके से है। और अगर तुमने इस Algorithm को, इस लाइफ के Algorithm को क्रैक कर लिया ना, तो तुम अपनी जिंदगी में तुम जो चाहते हो तुम्हें वो मिल जाएगा। एक बार मैं फिर से बता रहा हूं, तुम जो चाहते हो वो मिल जाएगा। उसके लिए तुमको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। अगर तुमने बीच में कहीं पर भी वीडियो छोड़ दिया ना, तो तुम्हारा Algorithm खराब हो जाएगा। समझो इस चीज को। नाउ इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे द Algorithm of Life. अब आप चीज, इस वीडियो के अंदर एक चीज देखो दैट ये हमारा जिंदगी का Algorithm है। योर थॉट्स, पहले थॉट्स आते हैं, थॉट्स के बेसिस पर डिसीजंस आते हैं, डिसीजंस के बेसिस पे तुमको फोकस करना होता है और फोकस के बेसिस पर एक्शंस होते हैं और उस एक्शंस के बेसिस पर तुम्हारा फ्यूचर जनरेट होता है। यस यू आर राइट, पहले थॉट्स आते हैं और उन्हीं के थॉट्स के बेसिस पर तुम्हारा फ्यूचर जनरेट होता है। ये मैं तुमसे हर वीडियो के अंदर बताता हूं कि तुमको अपने थॉट्स पर फोकस करना है कि तुम्हारे थॉट्स किस तरीके से आ रहे हैं। तो इसके अंदर हम डिटेल के अंदर एक एक चीज को हम समझेंगे। Now we'll start with thoughts. Every great journey begins in the mind, where your thoughts lay the foundation for the life you wish to build. इस दुनिया में जितने भी इन्वेंशंस हुए हैं, कुछ भी चीज बनी है, अगर तुमने ये वीडियो भी देखी है तो सबसे पहले वो तुम्हारे दिमाग में एक थॉट क्रिएट हुआ होगा। कितनी भी बड़ी कंपनीज जो बनी है वो सबसे पहले थॉट से बनी है। अगर मैंने ये इंस्टाग्राम पेज, ये यूट्यूब पेज बनाया तो ये भी एक थॉट से ही जनरेट हुआ है। अगर ये जब देश आजाद हुआ था तो गांधी जी के मन में भी थॉट आया होगा। सो सारी चीजें थॉट से जनरेट होती हैं, पर तुमको यही नहीं पता कि तुम में यार थॉट्स कैसे आता है। तुमको यही नहीं पता कि तुम्हारे थॉट्स कैसे आते हैं। तुम्हारा थॉट्स आता है कंटेंट से, कि तुम किस तरह के कंटेंट अपने ब्रेन के अंदर डाल रहे हो, तुम अपने माइंड में किस तरह की बुक्स पढ़ रहे हो, किस तरह के लोगों से बात कर रहे हो, किस तरह के वीडियोस देख रहे हो। ये सब चीजें तुम्हारे थॉट्स को जनरेट करती हैं। तो इसलिए यू हैव टू, काफी सारे लोग बोलते हैं कि भैया थॉट्स को कंट्रोल कैसे करें। मैं ये कहता हूं कि तुमको थॉट्स को कंट्रोल नहीं करना है, तुमको सिर्फ चूज करना है कि तुमको अपने ब्रेन के अंदर क्या चीजें डालनी है। राइट बुक्स पढ़ो, राइट कोर्सेज को देखो, राइट वीडियोस को देखो, राइट लेक्चर्स को देखो, राइट लोगों के साथ बैठो, तुम्हारे थॉट्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगे। और जैसे ही थॉट्स चेंज हो जाएंगे तुम्हारा भविष्य चेंज हो सकता है, अगर तुमने उन थॉट्स पर एक्शंस लिया, अगर तुमने डिसीजन मेकिंग सही तरीके से कर दिया। अब डिसीजन मेकिंग हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है, that your decisions crave the path from the realm of the possibilities into the reality you choose to create. हर एक इंसान के दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आते हैं। ऑब्वियसली तुम्हारे दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आते होंगे कि यार मेरे को जिंदगी के अंदर मेरे को आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, ये एग्जाम क्रैक करना है, वो एग्जाम क्रैक करना है, मेरे को एंटरप्रेन्योर बनना है, बिजनेसमैन बनना है, मेरे को बहुत ज्यादा पैसे कमाने हैं। सबके दिमाग में सेम थॉट्स आते हैं।
पर डिसीजंस कितने लोग लेते हैं? डिसीजंस कितने लोग लेते हैं? डिसीजंस बहुत ज्यादा कम लोग लेते हैं। लोग डिसीजंस इसलिए नहीं ले पाते क्योंकि उनके अंदर सेल्फ डाउट होता है जो सोसाइटी से उन्होंने अपने दिमाग के अंदर डाला होता है। सिर्फ thoughts एक इनिशियल स्टेप होता है। thoughts के बाद तुमको अपने thoughts को फिल्टर करना होता है, अपने रिसोर्सेज को देखिए कि यार अभी मेरे पास क्या-क्या रिसोर्सेज हैं और उन रिसोर्सेज का यूज करके मैं एक स्टेप आगे कैसे बढ़ सकता हूं, अपने आप को रिसोर्सफुलनेस कैसे कर सकता हूं। अगर तुम्हारे पास सौ रुपए हैं तो देखो कि सौ रुपए को तुम किस तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हो जिससे कि तुमको उससे ज्यादा से ज्यादा रिटर्न मिल पाए। अगर तुम्हारे पास एक घंटा है तो तुमको ये चीज देखनी है कि तुम एक घंटे को किस तरीके से, किस थॉट पर तुम डिसाइड कर सकते हो जिससे कि उससे तुमको ज्यादा से ज्यादा रिटर्न मिले। या तो तुम एक घंटे के अंदर तुम कोई गाने सुन लो, कोई फनी वीडियोस देख लो, कोई कॉमेडी वीडियोस देख लो, या तुम एक घंटे के अंदर the Shikhshit Talks की वीडियोस देख के अपने आप को शिक्षित बनाओ। चॉइस हमेशा तुम्हारे हाथ में रहती है, वो तुम्हारी प्रायोरिटी पे बेसिस डिपेंड करती है कि तुम्हारे कॉन्शियसनेस किस चीज को ज्यादा प्रायोरिटी देता है। फिर डिसीजंस के बाद आते हैं आपके actions, focus. Focus act as a lens through which your decisions are sharpened, guiding your energy towards your desired outcome. Now, अब तुमने thoughts जनरेट कर लिए, thoughts के बाद तुमने डिसीजन ले लिया। अब डिसीजन के बाद तुमको फोकस करना है कि यार मेरे को सबसे पहले दिन में कौन से एक्टिविटीज पे काम करना है, क्योंकि अब बात आती है फोकस करने की। फोकस के बाद तुम्हारे एक्शन जनरेट होंगे। फोकस ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है और फोकस के लिए चाहिए तुमको क्लैरिटी। क्लैरिटी के लिए भी मैंने दो दिन पहले वीडियो बनाई थी, जाके वो जरूर देखना, क्योंकि जब तक तुम्हारे ब्रेन के अंदर क्लैरिटी नहीं होगी कि किस थॉट, किस डिसीजंस के बेसिस पर मेरे को फोकस करना है, तुम एक्शन सही तरीके से नहीं ले पाओगे। क्योंकि तुम्हारा जहां पर फोकस जाता है वहीं पर तुम्हारे एक्शंस होंगे। अगर तुम्हारा फोकस जा रहा है रिलेशनशिप्स की तरफ, अगर तुम्हारा फोकस जा रहा है हार्मोन्स की तरफ, तो तुम उसी के बेसिस पर एक्शंस लेने वाले हो। तुम काफी बार तुम एक्शन लेते भी होगे रात में, कि रात में तुम्हारा फोकस पढ़ाई से हटके पॉर्न पे चला गया, लड़कियों पे चला गया, लड़कों पे चला गया, संभोग पे चला गया। तुमने सीधा अपना इनकॉग्निटो मोड करके तुमने अपना फोकस पॉर्न पे कर दिया और वहां पर फिर तुमने मैस्टरबेट कर दिया, फिर तुम गिल्ट के अंदर चले गए। एक्शन तुमने वहां पर भी लिया है, ये चीज समझो। एक्शंस के लिए तुमको फोकस डिसाइड करना है, तो इसलिए फोकस के लिए तुमको क्लैरिटी चाहिए। जब तक क्लैरिटी नहीं होगी तब तक तुम्हारा फोकस इधर उधर भटकता रहेगा। तो इसलिए फोकस लेके आओ कि फोकस के बेसिस पर ही एक्शंस लोगे, एक्शंस के बेसिस पर ही तुम्हारा फ्यूचर बनने वाला है। और ये वीडियोस थोड़ी सी देखो हार्ड होने वाली हैं, और ये हार्ड इसलिए होने वाली है क्योंकि तुम इतने सालों से आसान चीजें तुम देख रहे थे, आसान चीजों से तुम्हारी जिंदगी पर घंटा फर्क नहीं पड़ा, तुम सिर्फ एक मेंटल मैस्टरबेशन कर रहे थे।
अब तुमको रियल नॉलेज मिल रही है। तुम चीप डोपामाइन से एडिक्टेड थे, ट्रांजिशंस आ रहे हैं, एडिटिंग चल रही है, इधर उधर से फ्लैशी चीजें आ रही हैं। वही लोग तुमसे बात करते थे कि तुमको चीप डोपामाइन की आदत नहीं लगानी, और वही लोग अपनी वीडियोस के अंदर तुमको चीप डोपामाइन का एडिक्ट बना रहे थे। अगर तुमको अपने माइंडसेट को रिप्रोग्राम करना है, तुमको स्किल्स सीखनी है, तो तुमको द शिक्षित कोड के अंदर एनरोल करना पड़ेगा। You have to enroll in the Shikhshit code. Hundred hours of life improvement program, ये तुम्हारे दिमाग का सारा कचरा बाहर निकाल देगा और तुमको शिक्षित बनाएगा। अगर तुम अफोर्ड कर सकते हो, अगर तुमको इस लाइफ में स्पीड ज्यादा चाहिए एक्शंस की, तो तुमको लर्निंग पर भी अपना स्पीड देना पड़ेगा। अगर लर्निंग पर स्पीड नहीं दोगे ना, तो एक्शंस भी तुम्हारे डिले होने वाले, because you need to understand this thing that you do not have like hundred years to live. ये बात समझो। सेम किताब तुम्हारे पास है, सेम किताब तुम्हारे कंपटीटर्स के पास है, सेम कोर्स तुम्हारे पास है, सेम कोर्स तुम्हारे कॉम्पिटिटर्स के पास है, सेम अपॉर्चुनिटी तुम्हारे पास है, सेम अपॉर्चुनिटी तुम्हारे कॉम्पिटिटर के पास है, पर आगे कौन निकलेगा? आगे वही निकलेगा जो सबसे जल्दी ग्रैब करेगा अपॉर्चुनिटी को, जो सबसे ज्यादा जल्दी लर्निंग लेगा और सबसे ज्यादा एक्शंस करेगा। तुम करते रहो डिले कि यार कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, करते रहो तुम डिले। तुम अपने एक्शंस को डिले नहीं करते हो, तुम अपनी जिंदगी वो उस डिजायर्ड लाइफ को डिले करते हो जो तुम डिजर्व करते हो, जो तुम्हारे पेरेंट्स डिजर्व करते हैं। तुम हजारों रुपए उल्टी सीधी चीजों पर खर्च कर दोगे, पर तुम लर्निंग पे कभी भी खर्च नहीं करोगे। यही तो एक मैट्रिक्स है जिसमें तुमको ये चीज बताई जाती है कि यार कोर्सेज बेकार है, बुक्स बेकार है, लर्निंग बेकार है। लर्निंग बेकार नहीं है, इट्स जस्ट कि तुम बेकार हो। तुम्हारा दिमाग इतना कचरे के अंदर जा चुका है कि तुमको समझ ही नहीं आता कि तुमको लाइफ में करना क्या है। तुम सिर्फ सारी चीज़ तुमको फ्री की चाहिए। मूवी देखने के लिए तुम पहुंच जाते हो, तुम तीन सौ चार सौ रुपए दे के। Money is the powerful energy. तुम पैसों से तुम वक्त खरीदते हो। जिस दिन जिस इंसान को ये बात समझ में आ गई, उस दिन उसने लर्निंग पर इन्वेस्ट करने लग जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका actions. Actions are the tangible steps that bring your focus vision to life, transforming ideas into reality. अब तुमने थॉट्स जनरेट कर लिए, तुमने डिसीजन ले लिया, फोकस बना लिया, सब कुछ कर लिया, अब स्ट्रैटेजीज भी सब कुछ बना ली तुमने। यहां तक सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट लोग कर लेते हैं, सबके पास प्लान्स हैं, पर एक्शंस बहुत कम लोग ले पाते हैं। एक्शंस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है, क्योंकि बिना एक्शंस के कोई भी रिजल्ट नहीं आएगा। और एक्शंस के लिए तुमको एक पर्पस चाहिए होता है, तुमको एक स्ट्रांग वाई चाहिए होता है। अगर स्ट्रांग वाई नहीं है तुम्हारे पास तो तुम एक्शंस नहीं ले पाओगे।
अब तुम कह रहे हो कि भैया आप हमेशा कहते रहते हो कि यार स्ट्रांग वाई चाहिए तुमको, स्ट्रांग वाई चाहिए, हमको स्ट्रांग वाई नहीं मिल रहा, स्ट्रांग वाई नहीं मिल रहा तुम्हें, या तुम उस स्ट्रांग वाई को ढूँढने से डरते हो। स्ट्रांग वाई तुम्हारा पता है क्या? स्ट्रांग वाई तुम्हारा यह है that you are still poor. तुम्हारे जेब में एक भी रुपया नहीं है, तुम्हारे बैंक अकाउंट के अंदर कुछ ही रुपए पड़े हुए हैं, तुम्हारा फोकस नहीं लगता है। इससे भी ज्यादा बड़ा तुमको वाई चाहिए। तुम्हारी डिसीजंस पर, तुम्हारे एक्शंस पर तुम्हारी पूरी जनरेशन डिपेंड है। अपने आप को उस जगह पर मत लेके आ जाओ जहाँ पर तुमको रिग्रेट करना पड़े कि यार काश मैं सही समय पर द शिक्षित कोड में एनरोल कर लेता, काश मैं लर्निंग ले लेता, काश मैं वो बुक पढ़ लेता, काश मैं अपने आप को प्रोक्रास्टिनेशन से साइड हटा देता। क्योंकि रिग्रेट मौत से भी ज्यादा दुख देता है। डेथ तो एक बार आ जाती है, but regret is the poison. मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियोस इस पे इसलिए डाल रहा हूं, डेली की दो वीडियोस अब मैंने यूट्यूब पे डालना स्टार्ट करा है, जिससे कि जो लोग एक्चुअली में कोर्सेज अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं मेरे, जो मेरी पर्सनल कंसल्टेशंस अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, वो लोग एटलीस्ट इन सब चीजों को देखकर आगे बढ़े। मेरे पास इतने सारे मैसेजेस आते हैं कि भाई आपकी जितने भी यूट्यूब की जो फ्री वीडियोस है, फ्री लेक्चर्स हैं, वो सारे देख के मैंने जॉब करना स्टार्ट करा, जॉब के अंदर प्रोडक्टिविटी लेके आया, वहां से जो सैलरी मिली उसमें से थोड़ा से पैसे निकाल के मैंने आपका कोर्स परचेज करा और फिर उसको यूज करके मैं बहुत आगे बढ़ा हूं। It just you have to take the decision, right decisions. नहीं है पैसे कोई बात नहीं, फ्री लेक्चर्स देखो, यूट्यूब की सारी वीडियोस देखो, रील्स पे जितनी वीडियोस बनाई है वो सब देखो। इतना कंटेंट तुमको प्रोवाइड कर दूँगा ना कि अगर किसी के पास कुछ भी नहीं है ना, वो बहुत कुछ बन सकता है। नेक्स्ट सेक्शन के बाद आता है the future. The future is the inevitable result of your thoughts, decisions, focus and actions. Thoughts के बाद तुम्हारे डिसीजंस आए, डिसीजंस के बाद तुम्हारे फोकस बनाया, फोकस के बाद तुमने एक्शंस लिया, और इन सब चीजों का कलेक्टिव तरीके से एक तुम्हारा फ्यूचर बनता है और उस फ्यूचर के अंदर तुम शिक्षित बनते हो और वो शिक्षित मेंटालिटी पे तुम प्राउड करते हो, तुम्हारे फैमिली प्राउड करती है, तुम्हारे भाई बहन प्राउड करते हैं, तुम्हारे बच्चे प्राउड करते हैं, तुम्हारे फैमिली वाले प्राउड करते हैं उस मेंटालिटी पे। That's the only mentality I want of this country, that Shikhshit mentality, जिनके thoughts और एक्शंस के अंदर वक्त नहीं रहे। I hope तुमको इस वीडियो से वैल्यू मिली होगी और ये इतना इनफ motivation रहा होगा तुमको आगे बढ़ाने के लिए। अभी सुबह के साढ़े तीन बज रहे हैं, इस वीडियो को जितने ज्यादा लोगों के साथ शेयर कर सकते हो ना, उतने ज्यादा लोगों के साथ शेयर करो और अपने साथ साथ उनको भी अशिक्षित से शिक्षित बनाओ। Take care.